यहाँ पार्टी जिस पैनल पे खड़ी है वहाँ हम लोग मज़हब से बहुत आगे जाके एक दूसरे का हाथ में हाथ थामे हुए यहाँ पर खड़े हैं और खुदावंद का शुक्र है कि पूरी नेक नियति के साथ हमारी पूरी कौम हमारे साथ है। ख्वाह वो मुस्लिम है, क्रिश्चियन है, हिंदू है, सिख बरादरी है, सब हमारे साथ हैं। और ये खुदावंद का फजल है कि खुदा ने अपने नाम की जो बरकत हमारी पार्टी में रखी हुई है वो आपको इस प्लेटफॉर्म पे नज़र भी आ रही होगी। हाँ जी, हमारे साथ youhanabad से ही भाई हैं इमरान गौरी, आपकी बहुत सारी तालियों में तहरीक रवादारी के रहनुमा हैं इमरान गौरी साहब, आपकी बहुत सारी तालियां।
भाइयों, सबको मसीह में मेरा सलाम कबूल हो। मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ अपने दोस्तों को जो वुकला हैं, आज वो भी शामिल हैं। मैं अपने कायद चेयरमैन जनाब रवादारी तहरीक, मैं उनका भी तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने हमारी छोटी सी आवाज़ पर आज इस प्रोग्राम में शिरकत की। और मसीहा पार्टी के डॉक्टर इकबाल साहब जो इस प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज़ कर रहे हैं, उनको मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ। हम सब का एक ही मकसद है कि हम अपने वोट की ताकत से अपना नुमाइंदा चुनें। अकलीतों का भी नुमाइंदा, जैसे मुस्लिम बरादरी अपना नुमाइंदा चुनती है, इस तरह हमें भी हक दिया जाए। हक से उलझोगे तो दुनिया में रहोगे कैसे, हक से उलझोगे तो दुनिया में रहोगे कैसे, हक तो हर जुल्म की दीवार गिरा देता है। मैं नाचीज़ अपने कायद और अपने इकबाल साहब के सामने तो ज़्यादा नहीं बोल सकता, और वुकला जो हैं वो भी मेरे से सीनियर हैं। मैं यही चाहता हूँ कि मेरी आवाज़, मेरी जान इनके साथ मेरे हमेशा सबसे पहले मेरा खून बहेगा इस कॉज के लिए। Thank you.
जितने जोश से भाई बोलते हैं तालियां उस हिसाब से नहीं आती। अब मेरे साथ मौजूद हैं हमारे भाई हैं पिंडी से शहजाद सोहत्रा साहब, मरकज़ी सदर मसीही तहरीक बेदारी और साबका उम्मीदवार बराए कौमी असम्बली। आप सबकी बहुत सारी तालियों में शहजाद भाई के लिए।
सबसे पहले तो मैं शुक्रगुजार हूँ चेयरमैन मसीहा पार्टी डॉक्टर परवेज़ साहब का, सैमसन सलामत साहब का, डॉक्टर आदिल गौरी साहब का और जितने भी चेयरमैन साहिबान, हमारे मुअज़्ज़ज़ बिशप साहिबान, पास्टर साहिबान और हमारी बहनें आई, मैं उन सब का शुक्रिया अदा करता हूँ। अकलीतों पे जो ये Selected M P As, M N As मुसल्लत किए गए जबरन, हम इनको नहीं मानते। ये आईनी तौर पे भी अकलियतों के हकूक पे डाका के मुतरादिफ है। हमें अपने वोटों से अपने नुमाइंदे मुंतखब करने का हक क्यों नहीं दिया जाता? क्या हम बाई फोर्स पाकिस्तानी हैं या के बाई सोर्स पाकिस्तानी हैं? हम इसी खमीर की पैदावार हैं, इसी धरती मां से हमारा तल्लक है। हम मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी हैं। हमारे आबा अजदाद ने भी इस मुल्क के पाकिस्तान को बनाने के लिए कुर्बानियां दी, लेकिन हमारे साथ एक तरफ तो आईने पाकिस्तान कहता है कि तमाम पाकिस्तानी बराबर के शहरी हैं, और दूसरा यहीं पे एक शिक रख दी जाती है, आइन की शिक, के कोई गैर मुस्लिम सदर पाकिस्तान नहीं बन सकता, वजीर आजम पाकिस्तान नहीं बन सकता, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ नहीं बन सकता। मेरा उन सिलेक्टेड नुमाइंदों से भी यही सवाल है कि अगर आप कहते हो कि हम बराबर के शहरी हैं तो फिर हमें ये हमारा हक क्यों नहीं दिया जाता? हमें अपने वोटों से अपने नुमाइंदे मुंतखब करने का हक क्यों नहीं दिया जाता? हमारे साथ नारवा सलूक, हमारी बच्चियों का जबरी अगवा करवाया जाना, जबरी तब्दीली मजहब करवाना, हमारे मसीही इदारों पे कब्जे, हमारे हमारी कौम के साथ आखिर ऐसा खिलवाड़ कब तक होता रहेगा? ये तब तक होता रहेगा जब तक हम आपस में मुत्तहिद नहीं होंगे। अगर हम सब अपनी सियासी लोग अपनी अपनी दुकानदारियां चमकाते रहेंगे तो फिर कौम का और सत्तर साल तक यही हाल होगा। सबसे पहले मेरी रिक्वेस्ट है तमाम चेयरमैन साहबान से, इधर भी कोई आठ दस पार्टीज के चेयरमैन मौजूद हैं, कि आपस में इत्तेहाद करें। जैसा एडवोकेट साहब ने कहा, अंजम साहब ने कहा कि अगर हम मुत्तहिद होकर चलेंगे तो मंजिल आसान होगी। हम पाकिस्तानी शहरी होने के नाते हाकिम वक़्त हुकूमत पाकिस्तान से ये मुतालबा करते हैं कि हमारे अक़लियती लोगों को भी जीने का हक दो, इन्हें इनके वोट से इनके नुमाइंदे चुनने का हक दो। हम अपनी जद्दोजहद तब तक जारी रखेंगे जब तक कि ये जो हमारे ऊपर मुसल्लत किए गए इम्तियाजी कवानीन, इनको दुरुस्त नहीं किया जाता। हमारी कम उम्री की शादी, जबरी तब्दीली मज़हब, सिलेक्शन सिस्टम, ये हमारे लिए परेशानी का भी बाइस है और हमारी गैरत को ललकारने के भी मुतरादिफ है। हम सब मिलकर जो इस सिस्टम के रास्ते में रुकावटें हैं उनको दूर कर सकते हैं। बाकी बहुत सारे साहबान और भी बैठे हुए हैं, मैं ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा। बहुत शुक्रिया, thank you very much.
आगे चलते हैं जी प्रोग्राम में। हमारे साथ बहुत ही मोहतरम हमारे रियाज अंजम एडवोकेट साहब हैं, चेयरमैन तहरीक तहफ़्फ़ुज़ हकूक़ अक़लियत। आपकी बहुत सारी तालियों में जी।
ऑनरेबल प्रेसिडियम, दोस्तों और साथियों, खुदा यसू मसीह के बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। देखें, जब तहरीक आज़ादी चल रही थी तो उसमें उस वक्त की अगर हम एथनिक कम्युनिटीज़ का जिक्र करें तो मुस्लिम्स थे, हिंदूज थे, सिख थे और मसीही थे, जो चार बड़ी कम्युनिटीज़ थी। उनमें हिंदूज का स्टांस ये था कि मुत्तहिदा हिंदुस्तान अंग्रेज़ छोड़ के चला जाए, और जो मुस्लिम्स थे उनकी जो लीडरशिप थी, दे क्लेम्ड फॉर पाकिस्तान, और जो सिख थे उनके दो मुतालबात थे। एक तो उनका ये था कि हमें आज़ाद रियासत दी जाए, और वो ये कहते थे कि हम एक मार्शल रेस से बिलोंग करते हैं। तहरीक आज़ादी में अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा कुर्बानियाँ हिंदू से भी और मुस्लिम से भी ज़्यादा कुर्बानियाँ सिखों ने दी हैं। सबसे ज़्यादा कैदी हमारे हैं, सबसे ज़्यादा जो फांसियाँ हैं वो हमको मिली हैं। तो ये कैसे मुमकिन है कि अंग्रेज़ चला जाए और हमें डोमिनेशन में छोड़ जाए। बहरहाल उनका ये बहरहाल उनका ये मुतालबा तस्लीम ना किया गया, और उनका जो दूसरा मुतालबा था पंजाब को डिवाइड करने का, उसको तस्लीम कर लिया गया। पाक उस वक्त जो मसीही कम्युनिटी थी वो वाहद कम्युनिटी थी, उनकी लीडरशिप ने अपनी कम्युनिटी के लिए कुछ डिमांड नहीं किया। उन्होंने जो कुछ भी मांगा पाकिस्तान के लिए मांगा। उन्होंने कायदे आज़म का साथ दिया, मुस्लिम लीग का साथ दिया, अनकंडीशनल दिया। आप सिंघा साहब की बाउंड्री कमीशन के सामने जो उन्होंने रिपोर्ट पेश की, उसको अगर आप देखें, पढ़ें, और आप हैरान रह जाएंगे। उन्होंने कहा हमारी आबादी को मुस्लिम्स की आबादी के साथ शुमार किया जाए और उनकी अकलियत को अक्सरियत में बदलने के लिए और अक्सरियत को बड़ी अक्सरियत में बदलने के लिए हमारी आबादी को उनके साथ शुमार करके मैक्सिमम इलाका पाकिस्तान का हिस्सा बनाया जाए। और आप हैरान होंगे कि अगर वो ऐसा ना करते तो जहां पे आज हम खड़े हैं लाहौर में, लाहौर कभी भी पाकिस्तान का हिस्सा ना बनता। ये मसीहियों का, मसीही लीडरशिप का पाकिस्तान के ऊपर एहसान है कि आज लाहौर पाकिस्तान का हिस्सा है। देखें, अनकंडीशनल सपोर्ट क्यों की? अनकंडीशनल सपोर्ट इसलिए की चूंकि एस पी सिंघा साहब और जो लीडरशिप थी उनका ख्याल ये था, और जैसा कि कायदे आज़म ने उनके साथ वादा भी किया और जिसका इजहार ग्यारह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की तकरीर में भी किया कि जो रियासत है वो सेकुलर होगी, वो मजहबी रियासत नहीं होगी। नाइनटीन फोर्टी एट को जब खिताब किया, वॉइस ऑफ अमेरिका को जब इंटरव्यू दिया, तो उसमें भी कायदे आज़म ने इस बात का इजहार किया कि ये एक थियोक्रेटिक स्टेट नहीं होगी, यहाँ पे मजहब का गलबा, मजहब का डोमिनेशन नहीं होगा। इन्हीं ख्यालात की वजह से और इन्हीं वादों की वजह से मसीही लीडरशिप ने अनकंडीशनल कायदे आज़म का साथ दिया, पाकिस्तान का साथ दिया। लेकिन हुआ क्या, वो लोग जिन्होंने पाकिस्तान बनाने की मुखालफत की, जिनमें जमात इस्लामी भी थी, मजलिस अहरार भी थी, जमीयत उलमा इस्लाम भी थी, ये वो तमाम लोग थे जो पाकिस्तान को ना पाकिस्तान और कायदे आज़म को काफिर आज़म कहते थे। लेकिन जब पाकिस्तान बना तो उन्होंने कहा कि अब हम यहाँ पे हमने इस्लाम को नाफिज करना है, यहाँ ये अब मजहबी रियासत होगी। तो हम ये कह सकते हैं कि मंजिल फिर उन्हें मिली जो शरीक कारवां ना थे। वो लोग जिन्होंने मुखालफत की उन्होंने तो यहाँ पे डोमिनेट किया। और फिर वक्त गुजरने के साथ साथ क्या हुआ, आप सिक्सटी की दहाई को देखें, सेवेंटी की दहाई को देखें, एटीज़ की दहाई को देखें, यहाँ पे वो एक्सट्रीमिज्म और फंडामेंटलिज्म नहीं थी जो आज है। हर हुक्मरान को जब इन्होंने डोमिनेट किया, जो इस्लामी फिक्र रखने वाले लोग थे, जो राइट विंग था, जब कायदे आज़म की लाइफ में आप देखें करारदाद मकासद कभी भी मंजूर नहीं हुई। जब कायदे आज़म की वफात हो गई तो बारह मार्च उन्नीस सौ उनचास में करारदाद मकासद मंजूर हुई। कैसे हुई? वो इसलिए मंजूर हुई कि जो लियाकत अली खान थे वो मजहबी जो लॉबी थी उसके इन्फ्लुएंस में चले गए, उनको प्रेशराइज किया गया और फिर उन्होंने कायदे जब करारदाद मकासद, आज भी आप आइन का हुलिया अगर देखें तो, तो क्या है, किसने बिगाड़ा है? आइन का हुलिया करारदाद मकासद ने बिगाड़ा हुआ है। तो मसीहियों के साथ जो मसीही की मसीहियों की एक्सपेक्टेशंस थी, जो वादे थे कायदे आज़म के, उनके बिल्कुल बरक्स पाकिस्तान चला। और आज अगर हम ये फसल काट रहे हैं दहशतगर्दी की, तो ये हमारी अपनी लगाई हुई है। एस्टेब्लिशमेंट ने जो नैरेटिव दिया था, जो फौज ने नैरेटिव दिया था, जो एजेंसीज ने नैरेटिव दिया था, आज उसकी फसल काटी जा रही है। अगर हम ये कहते हैं कि फलां मजहब जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी होगा और इसके बगैर पाकिस्तान नहीं चलेगा, तो फिर सेंटर ऑफ ग्रेविटी का तो ये हाल आपने देख लिया जो हो रहा है। आज यहां पे हम क्यों इकट्ठे हैं? हम निज़ाम बदलने की बात करते हैं। हम मसीहियों का क्या मुतालबा है या अकलियतों का क्या मुतालबा है? वो सिर्फ यही चाहते हैं ना कि हमें वोट का हक दिया जाए। तो जो जमहूरियतें होती हैं उसमें वोट का हक दिया जाता है।
जब जहाँ से जमहूरियत का आगाज़ हुआ यूनान में, वहाँ पे दो लोगों का वोट का हक नहीं था, एक वो जो गुलाम थे और दूसरे वो जो फॉरेनर्स थे। क्या हमें बताया जाए कि हम यहाँ पे फॉरेनर्स हैं या हम यहाँ पे गुलाम हैं? हम इस मुल्क के नेटिव्स हैं, हम अफगानिस्तान से नहीं आए, हम ईरान से नहीं आए, हम सऊदी अरब से नहीं आए, हम इम्पोर्टेड नहीं हैं, हम नेटिव हैं, हम सपूत हैं, हमने कुर्बानियाँ दी हैं, लेकिन हमारे साथ ज़्यादती है। देखें नाइनटीन एटी वन में जब दो सौ सत्रह असेंबली सीट्स थी तो उस वक्त भी हमारे पास दस थी, आज तीन सौ बतालीस हैं, आज भी हमारे पास दस हैं। क्या मसीहियों की या minorities की आबादी नहीं बढ़ी? हमें इस बात का जवाब दिया जाए। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे हर चीज़ को इग्नोर कर दिया जाता है। ये समझा जाता है कि चलें ये कमज़ोर लोग हैं, इन्होंने क्या रिवॉल्ट करना है, लेकिन इनको शायद पता नहीं कि रिवॉल्ट जब आते हैं तो वह हमेशा खामोशी से आते हैं, खामोशी के पीछे तूफान होता है। असम्बली में भी और पंजाब असम्बली और दूसरी चारों सूबाई असम्बलीज में, लेकिन हमारी सीट्स में इजाफा नहीं किया गया। जो हमें निज़ाम दिया गया है सिलेक्शन सिस्टम का, बाईस साल बीस बाईस साल इसमें जो सिलेक्टेड लोग आते रहे हैं, हमें बताया जाए कि इंक्रीज ऑफ सीट्स के लिए असम्बलियों में सीट्स के इजाफे के लिए कितने बिल टेबल हुए, उन पर क्या रायशुमारी हुई। कभी एक भी बिल ऐसा टेबल हुआ है जिसके ऊपर रायशुमारी की गई हो? जब इनके बिल टेबल होते हैं तो उनको पार्लियामेंट कमेटियां रद्द कर देती हैं। क्यों करती हैं? क्योंकि इनकी अहमियत नहीं है या ये अपनी अहमियत मनवा नहीं सके। बात यह है कि जब आप सिलेक्टेड सीट्स के ऊपर आएंगे तो क्या बात करेंगे। इसलिए पाकिस्तान के मसीही चाहते हैं कि हमें अपने वोट का हक दिया जाए। अगर एक M P A M N A assembly के अंदर कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर सीट्स रखी गई हैं तो एक जो हमारा नुमाइंदा है वो हमें चुनना चाहिए। इसमें क्या बड़ी बात है? क्यों एस्टेब्लिशमेंट और जो जमहूरियत की चैंपियन जमातें क्यों नहीं देती? आज हमें इस बात की ज़रूरत है, ये सोचने की ज़रूरत है कि आखिर कुछ हमें अपने गिरेबानों में भी झांकना चाहिए। हमें आ, मुझे खुशी है कि आज ये जो यहाँ पे ऑडियंस बैठी हुई है, ये एक गुलदस्ता है, पढ़े लिखे लोग हैं, डिफरेंट सेगमेंट ऑफ सोसाइटी से तल्लुक़ रखते हैं। कुछ हमारी स्ट्रेटजी और प्लानिंग में भी थोड़ी सी खामियां हैं, जो मैं स्पेशली जो लीडरशिप है अकमल भट्टी साहब, सैमसन सलामत साहब और गौरी साहब और अपने डॉक्टर परवेज साहब, मैं उनको ये ज़रूर सजेस्ट करूंगा कि आप ऐसा करें, कुछ स्ट्रेटजी और प्लानिंग के लिए हम सब लोगों को एक जगह बैठना चाहिए और प्लानिंग बनानी चाहिए। देखें देखें अगर हम इसी तरह लगे रहेंगे तो शायद मंजिल, हम जज्बाती तकरीरें तो कर लेंगे लेकिन मंजिल को हासिल करना शायद थोड़ा सा मुश्किल हो। हमें बैठना चाहिए, उसके लिए हमें स्ट्रेटजी प्लानिंग तरतीब देनी चाहिए। और स्पेशली मैं बार बार ये बात करता हूँ, हमें लॉबिंग की ज़रूरत है। बाज़ का आप वो आ, जो इश्यूज प्रोटेस्ट वगैरह से नहीं हल कर सकते वो लॉबिंग के ज़रिए हल किए जा सकते हैं। हमें इस बात को एक जो बड़ी सियासी जमातें हैं वहाँ पे प्रेपोगेट करने की ज़रूरत है, लॉबिंग उनको समझाने की ज़रूरत है कि ये हमारा राइट है, हमें वो राइट दिया जाए, क्योंकि ये एक मुकम्मल पैकेज है। We need a package, यानी सिलेक्शन सिस्टम ख़त्म किया जाए, हमें इलेक्शन सिस्टम दिया जाए, उसके साथ साथ हमारी सीटों में इजाफा किया जाए पाँच परसेंट के हिसाब से, और उसके साथ साथ फिर डीलिमिटेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंसीज है, हल्का बंदियां कैसे होंगी, उसके ऊपर हमें एक स्ट्रेटजी प्लानिंग तरतीब देने की ज़रूरत है, ताकि हम सिर्फ एक डायरेक्शन पे काम ना करें, हम प्रोटेस्ट भी करें, लॉबिंग भी करें, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी करें, और फिर जाके हम अपनी मंजिल के करीब पहुंचेंगे। और मैं ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा, मैं बस एंड आखिर में इतनी गुजारिश करूँगा कि अंजम ना कदम रोक कि वो दूर की मंजिल निकलेगी किसी रोज़ इसी गर्दे सफ़र से।
आपकी बहुत सारी तालियों में मैं अपने भाई पास्टर लियाकत गुलजार को दावत दूंगी। आप सबकी बहुत सारी तालियां खुदावंद के बेटे के लिए।
मसीह यीशु के बाबरकत और कुदूस नाम में आप सब की सलामती हो और खुदावंद की सलामती हमेशा आपके घरानों, आपके ख़ानदानों पर कायम और दायम रहे। सबसे पहले तो आज हम खुदावंद का शुक्रिया अदा करते हैं, क्योंकि जिस काम में हम उस खुदा ताला की मर्जी को शामिल करते हैं उसमें खुदा की बरकतें और खुदा की ब्लेसिंग हमेशा इंसान के साथ कायम और दायम रहती है। आइए खुदा के जलाल के लिए जोरदार क्लैपिंग करें। और उसके बाद हम अपने प्यारे भाई डॉक्टर परवेज इकबाल और उसके बाद पंजाब के सदर जनाब अनवर भट्टी और तहरीक के रवादारी के चेयरमैन जनाब सैमसन सलामत साहेब और हमारे मोजिज़ भाई जनाब अकमल भट्टी साहब और जितने भी दीगर हमारे मुस्लिम भाई, हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि आज वो पाकिस्तान में अकलियत के साथ खड़े हैं इस बात के लिए कि पाकिस्तान में सिलेक्शन सिस्टम जो है वो ख़त्म हो। क्योंकि देखें, जब कोई अदालत में केस चला जाता है तो वहां पर जज साहिबान को दलील दी जाती है कि इस बिना पर यह केस जो है ये बरी होता है, इस बिना पर इस केस के मुतल्लिक ज़मानत होती है। तो देखें, पाकिस्तान में जब पाकिस्तान बनाया गया तो पाकिस्तान बनने के बाद हमारे नुमाइंदे पाकिस्तान में वोटों के साथ असम्बलियों में आते, और आज बीस साल गुजर चुके हैं। पाकिस्तान के बानी जनाब कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना पाकिस्तान बनाने के बाद जो बयान करते हैं कि पाकिस्तान में तुम आज़ाद हो अपनी मस्जिदों में जाने के लिए, तुम आज़ाद हो अपने मंदिरों में जाने के लिए, तुम आज़ाद हो अपनी इबादत गाहों में जाने के लिए, लेकिन पाकिस्तान में बीस साल हो चुके हैं, हमारे साथ सुतेली मां जैसा सलूक हो रहा है। आखिर क्यों? हम पाकिस्तान और हमारे बाउजदाद ने पाकिस्तान बनाया। पाकिस्तान बनने में सबसे बड़ा किरदार जो है वो मसीहों का है। जब पाकिस्तान बनाया गया तो हमारे अजीम लीडरों ने इसमें बड़ी कुर्बानियां दी हैं। बहुत सारे चैलेंज उनके आगे आए, जो उनके रहनुमा जो है, जो ये बात करते हैं कि जो मांगेगा पाकिस्तान उसे मिलेगा कब्रिस्तान। तो मेरे अजीजों, पाकिस्तान में हमारे मसीही लीडर जो हैं, जिनका नाम एस पी सिंघा है, और वो क्या कहते हैं, वो उस हिंदू रहनुमा को चैलेंज करते हैं और कहते हैं कि सीने पे गोली खाएंगे और पाकिस्तान बनाएंगे। मेरे अजीजों, और आज पाकिस्तान में हमारे साथ क्या सलूक हो रहा है? यहां पर पाकिस्तान के तमाम सूबों में, पाकिस्तान के तमाम शहरों में, पाकिस्तान के तमाम गांवों में एक ही बात है, हर मसीह के लब पर एक ही बात है, और वो बात क्या है कि सिलेक्शन सिस्टम जो है वो खत्म किया जाए। हमारे नुमाइंदे जब इलेक्शन लड़कर जब असम्बलियों में आएंगे तो फिर हमारी कौम के लिए बात होगी। उन कठपुतली जो हमारे ऊपर मुसल्लत किए हुए हैं, जो अभी जिनको लिख कर दिया जाता है कि तुमने इससे ज्यादा कोई बात नहीं करनी, और ना वो अपनी कौम के लिए बात करते हैं। तो आज मेरे अजीजों, आज हम लाहौर प्रेस क्लब में मौजूद हैं इस बात के लिए कि इस मुल्क पाकिस्तान में जो मसीहों का हक है वो उन्हें वापस दिया जाए, और फिर उसके बाद पाकिस्तान में सिलेक्शन सिस्टम जो है वो ख़त्म किया जाए ताकि हमारे नुमाइंदे वोटों से असम्बलियों में आए और हमारी अच्छी कमान बन सके, अपनी कौम की अच्छी कमान बन सके। मैं उन लोगों को एक बात करना चाहता हूं जो ये दावे करते हैं कि पाकिस्तान हमारा है, पाकिस्तान हमारा है, यहां पर मसीहों को निकाल दिया जाएगा। मैं उनको ये बात करना चाहता हूं, कान खुलकर सुन लो, पाकिस्तान जब बनाया गया तो सबसे ज्यादा जो है पाकिस्तान मसीहों की वजह से बना, और आज पाकिस्तान जब कायम है तो आज जब पाकिस्तान कायम है तो यह भी मसीहों की वजह से है, क्योंकि हर चर्च में, हर इबादत गाह में मसीहों, वो मसीह सब मिलकर पाकिस्तान की सलामती के लिए दुआ करते हैं, पाकिस्तान की बका के लिए दुआ करते हैं। तो मैं चाहता हूं कि पाकिस्तान अब ये कायम है तो ये भी मसीहों की वजह से कायम है। तो उसके बाद मैं एक शेर कहकर इजाजत चाहूंगा कि मुश्किल नहीं है इस दुनिया में कुछ भी, मुश्किल नहीं है इस दुनिया में कुछ भी, तू जरा हिम्मत कर, ख्वाब बदलेंगे हकीकत में, तू जरा कोशिश कर। बहुत शुक्रिया।
लोग मुहैया किए, पढ़े लिखे, अक्ल फ़हम से भरे हुए, जो अपनी कौम के लिए खड़े हैं, जो अपनी कौम के लिए सोचते हैं और महज सोचते नहीं, अमल भी करते हैं। और ये बड़ी बात है, क्योंकि बातें तो हर कोई कर लेता है, लेकिन अमली मैदान में बहुत से लोग हार जाते हैं। और यह खुदावंद का शुक्र है कि यहाँ मौजूद जितने भी लोग हैं, जितने भी हमारे पासबान बैठे हुए हैं, वो किसी भी फील्ड से हैं, वो खुदावंद के फजल से खिदमत कर रहे हैं और भरपूर कर रहे हैं। इन सब के लिए खुदावंद का शुक्र करती हूँ। प्रोग्राम को आगे लेके चलते हैं। हमारे साथ यहाँ पर हमारे बड़े प्यारे भाई चौधरी शौकत साहब हैं, मौजूद हैं। मैं उनको दावत दूंगी आपकी बहुत सारी तालियों में। चौधरी शौकत साहब हैं।
ਬਾਕੀ ਤਮਾਮ ਸਾਥੀ ਜਿਹੜੇ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਆ ਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੇਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਭਾਈ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹੈ, ਔਰ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜਨਾਬ ਯੂਨਸ ਇਕਬਾਲ ਸਾਹਿਬ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਏ, ਉਕਾੜੇ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਜਦੋਜਹਿਦ ਦੇ ਪੁਰਾਣੇ ਸਾਥੀ ਹੈ, ਅੰਜੁਮਨ ਮੁਜ਼ਾਰੀਨ ਦੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਜਦੋਜਹਿਦ ਅਸੀਂ ਮਿਲ ਕੇ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ। ਦੋਸਤੋ, ਜਿਸ ਦਿਨ ਤੋਂ ਜ਼ੁਬੈਰ ਵਾਰਸੀ ਸਾਹਿਬ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਏ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਅਵਾਮੀ ਮਹਾਜ਼ ਤੋਂ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਥੀ ਵੀ ਆਏ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਤਾਲੁਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮਜ਼ਦੂਰ ਮਹਾਜ਼ ਨਾਲ ਹੈ। ਜਿਸ ਦਿਨ ਤੋਂ ਮਸੀਹਾ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਬੁਨਿਆਦ ਰੱਖੀ ਗਈ, ਉਸ ਦਿਨ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਕਿ ਮੁਸਲਿਮ ਮੁਸਲਿਮ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਾਂ ਇਹਦਾ ਨਾ ਮੁਸਲਿਮ ਕ੍ਰਿਸਚੀਅਨ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡਾ ਤਾਲੁਕ ਮਜ਼ਦੂਰ ਤਬਕੇ ਨਾਲ ਹੈ। ਔਰ ਜਿਸ ਲਈ ਇੱਕ ਮਸ਼ੀਨ 'ਤੇ ਇੱਕ ਮਸੀਹ, ਮੁਸਲਿਮ, ਇੱਕ ਹਿੰਦੂ, ਇੱਕ ਸਿੱਖ ਕੋਈ ਵੀ ਖੜਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉਹਦਾ ਮਜ਼ਹਬ ਇੱਕ ਹੀ ਹੁੰਦਾ। ਜਿਸ ਲਈ ਉਹ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਔਰ ਕੰਮ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਾਲਕ ਦੇ ਕੋਲ ਆਪਣੀ ਤਨਖਾਹ ਲੈਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਮਾਲਕ ਉਹਦੀ ਪੂਰੀ ਤਨਖਾਹ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ, ਤੇ ਜਦੋਜਹਿਦ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ। ਅਸੀਂ ਤੇ ਸਦਾ ਤੋਂ ਇੱਕ ਹੀ ਹੈ, ਇਕੱਠੇ ਹੀ ਹੈ, ਸਾਡੇ 'ਚ ਤੇ ਕਦੀ ਫਰਕ ਆਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਅਸੀਂ ਉਹ ਲੋਕ ਹੈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ, ਮੈਦਾਨਾਂ 'ਚ, ਅਦਾਲਤਾਂ 'ਚ, ਜੇਲ੍ਹਾਂ 'ਚ ਇਕੱਠੇ ਹੀ ਰਹੇ ਤੇ ਸਾਡੀ ਤੇ ਜਦੋਜਹਿਦ ਹੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਕੱਠੀ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਅਸੀਂ ਤੇ ਰਹਿਣਾ ਹੀ ਇਕੱਠੇ ਹਾਂ। ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਾਡੀ ਬਕਾ ਹੀ ਇਕੱਠੇ ਰਹਿਣ 'ਚ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਜਿਹੜਾ ਬੁਨਿਆਦੀ ਮੁਤਾਲਬਾ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦਾ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਦੋਹਰੇ ਵੋਟ ਦਾ ਹੱਕ ਹਾਸਲ ਸੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਮਸੀਹ ਬਰਾਦਰੀ ਨੂੰ ਔਰ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਅਕਲੀਤਾਂ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕਵਾਨੀਨ ਤਬਦੀਲ ਹੋਏ ਜ਼ਿਆਉਲ ਹਕ ਦੇ ਮਾਰਸ਼ਲ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਕਾਨੂੰਨ ਵੀ ਤਬਦੀਲ ਹੋਇਆ।
ਉਹਨਾਂ ਜਿਹੜੇ ਬਾਕੀ ਕਵਾਨੀਨ ਤਬਦੀਲ ਹੋਏ, ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਸਾਡੇ ਇਹਤਜਾਜ ਜਾਰੀ ਰਹਿੰਦੇ ਆ। ਔਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਕਾਨੂੰਨ ਤਬਦੀਲ ਹੋਇਆ, ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਨਹੀਂ, ਸਾਡਾ ਕਾਨੂੰਨ ਤਬਦੀਲ ਹੋਇਆ। ਇਹ ਜੀ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਬਣਾਉਣ 'ਚ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਕਿ ਜਿੰਨਾ ਸਾਡਾ ਹੱਥ ਹੈ, ਉਨਾ ਹੀ ਤੁਹਾਡਾ ਹੱਥ ਹੈ। ਤੁਹਾਡੇ ਤਿੰਨ ਵੋਟ ਨਾ ਪੈਂਦੇ ਅਗਰ ਸਾਨੂੰ, ਤੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਨਕਸ਼ਾ ਹੀ ਕੁਝ ਹੋਰ ਹੁੰਦਾ। ਇਸ ਹਕੀਕਤ ਤੋਂ ਇਨਕਾਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਇਹ ਤਾਰੀਖ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਹੈ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਸਾਰੀਆਂ। ਤੇ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹਾਂਗਾ, ਟਾਈਮ ਘੱਟ ਹੈ, ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦਾ ਮੁਤਾਲਬਾ ਹੈ, ਇਹ ਜਾਇਜ਼ ਮੁਤਾਲਬਾ ਹੈ, ਸੌ ਫੀਸਦੀ ਕਾਨੂੰਨੀ ਮੁਤਾਲਬਾ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਚੂੰਕਿ ਪਹਿਲੇ ਇਸ ਅੰਦਾਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਉੱਠੀ, ਕੋਈ ਰਜਿਸਟਰਡ ਪਾਰਟੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮਸੀਹ ਬਰਾਦਰੀ ਦੀ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਹਜ਼ਰਾਤ ਜਿਹੜੇ ਸਨ, ਬੜੇ ਕਾਦਾਵਰ ਲੀਡਰ ਸਨ ਮਸੀਹ ਬਰਾਦਰੀ ਦੇ, ਜਿਹੜੇ ਮੁਖਤਲਿਫ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਉਹਨਾਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਅਸੈਂਬਲੀ 'ਚ ਨੁਮਾਇੰਦਗੀ ਕਰਦੇ ਸਨ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦੀ ਪਾਲਿਸੀ 'ਚ ਗੱਲ ਸ਼ਾਮਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਮਸੀਹ ਬਰਾਦਰੀ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਕਾਇਦਾ ਜਾਂ ਅਲੱਗਾ ਐਮ ਐਨ ਏ ਬਣਾਉਣੇ ਦਾ, ਐਮ ਪੀ ਏ ਬਣਾਉਣੇ ਦਾ ਔਰ ਆਪਣੇ ਨੁਮਾਇੰਦਗੀ ਨੁਮਾਇੰਦਗਾਨ ਬਣਾਉਣੇ ਦਾ ਰਾਈਟ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ। ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਾਂ 'ਚ ਇਹ ਗੱਲ ਸ਼ਾਮਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਉਹ ਪਾਰਟੀਆਂ ਇਸ 'ਤੇ ਅਮਲ ਦਰਾਮਦ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਦੀਆਂ, ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨੁਮਾਇੰਦੇ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਅਸੈਂਬਲੀਆਂ 'ਚ ਜਾਂਦੇ ਸਨ, ਉਹ ਆਪਣੀਆਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸਨ। ਅੱਜ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਮਸੀਹਾ ਪਾਰਟੀ ਬਣਾ ਕੇ ਮੈਦਾਨ 'ਚ ਆਏ ਹੋ ਔਰ ਬਾਕੀ ਜਿਤਨੇ ਅਹਿਬਾਬ ਵੀ ਇੱਥੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਏ ਹੈ ਔਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਬਣਾਈਆਂ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤਾਂ ਦੀ ਚੂੰਕਿ ਇੱਕ ਡਿਮਾਂਡ ਹੈ ਔਰ ਮਸੀਹਾ ਪਾਰਟੀ ਇੱਕ ਰਜਿਸਟਰਡ ਪਾਰਟੀ ਹੈ, ਤੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਹੁਣ ਇਹ ਮੁਤਾਲਬਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਰਸਾ ਤੱਕ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨੂੰ ਟਾਲਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਦੇਖੋ, ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਬੜੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਦੋ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜਦੋਜਹਿਦ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਕਾਨੂੰਨੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ, ਇੱਕ ਸੜਕਾਂ ਤੇ ਆ ਕੇ ਔਰ ਇੱਕ ਲੌਬਿੰਗ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ। ਜਿਹੜੀ ਲੌਬਿੰਗ ਹੈ ਉਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਤਮਾਮ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦੀ ਕਿਆਦਤਾਂ ਤੱਕ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਪਹੁੰਚਾਉਣਾ ਸਾਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਪੂਰਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਲਿਖ ਕੇ ਪੂਰੀ ਤਫਸੀਲ ਦੇ ਨਾਲ ਤਮਾਮ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦੀ ਕਿਆਦਤ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਈਏ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤਾਂ ਕਰੀਏ ਔਰ ਮੁਲਾਕਾਤਾਂ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾਈਏ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦਾਅਵੇ ਨਾਲ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਸਾਡੀਆਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਆਈਨ ਹੀ ਸਾਡਾ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੋਇਆ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਮੌਕੇ ਮਿਲਦੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਮਜ਼ਦੂਰ ਤਬਕੇ ਦੇ ਲੋਕ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਮਜਬੂਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਪੜ੍ਹਨਾ ਪੈਂਦਾ, ਸਾਨੂੰ ਆਇਨ ਵੀ ਪੜ੍ਹਨਾ ਪੈਂਦਾ, ਸਾਨੂੰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਕਾਨੂੰਨ ਵੀ ਪੜ੍ਹਨਾ ਪੈਂਦਾ, ਸਾਨੂੰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਤਾਰੀਖ ਵੀ ਪੜ੍ਹਨੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ। ਮਜ਼ਦੂਰ ਤਬਕੇ ਦੇ ਮਸਾਇਲ ਬਹੁਤ ਗਹਿਰੇ ਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਸਭ ਮੁਤਾਲਿਆ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ। ਲੇਕਿਨ ਜਿੱਲੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਕਾਇਦੀਨ ਕੋਲ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਇਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੋਇਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਇਨ ਦੀਆਂ ਉਹ ਸ਼ਿਕਾਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡੇ ਹਕੂਕ ਦਿੰਦੀਆਂ, ਤੇ ਉਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੱਲ ਅਸੀਂ ਸਮਝਾਵਾਂਗੇ ਲੌਬਿੰਗ ਦੇ ਨਾਲ।
ਬਰਕਤ ਨਿਸ਼ਾਦ ਸੋਤਰਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਨਾਮ। ਰੰਗ ਰੂਪ ਤੇ ਸਾਡੀ ਇਹ ਨਸਲ ਇੱਕੋ, ਅਜੇ ਖੂਨ ਨਾ ਰੰਗ ਵਟਾਇਆ ਹੈ। ਰੰਗ ਰੂਪ ਤੇ ਸਾਡੀ ਨਸਲ ਇੱਕੋ, ਅਜੇ ਖੂਨ ਨਾ ਰੰਗ ਵਟਾਇਆ ਹੈ। ਤਾਰੀਖ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਵੇਖੋ ਲੱਖ ਵਾਰੀ, ਮੀਰਾਂ ਲੁੱਟਿਆ ਤੇ ਅਸਾਂ ਲੁਟਾਇਆ।
ਗਰੀਬ ਜੰਮਦਿਆਂ ਹੀ ਜੰਮਣ ਭੁੱਖੇ ਨੰਗੇ, ਸਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਗਰੀਬ ਬਣਾਇਆ ਹੈ। ਸਾਡਾ ਜੰਮਣ ਤੇ ਮਰਨ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਇੱਕੋ, ਪੈਂਟ ਕੋਟ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਕੋਈ ਪਾਇਆ, ਰੰਗ ਰੂਪ ਤੇ ਸਾਡੀ ਇਹ ਨਸਲ ਇੱਕੋ, ਅਜੇ ਖੂਨ ਨਾ ਰੰਗ ਵਟਾਇਆ। ਜਨਾਬੇ ਮੋਹਤਰਮ, ਅੱਜ ਵੀ ਅਸੀਂ ਉਹੋ ਹੀ ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲੇ ਸਨ। ਅਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨੇ ਆ ਕਿ ਪਿਓ ਦਾਦਿਓਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਸਾਡਾ, ਅਸੀਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਾ, ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਮਿਲੇ ਨਾ ਹੱਕ ਸਾਨੂੰ, ਅਸਾਂ ਧਰਨਾ ਮਾਰ ਕੇ ਬਹਿਣਾ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਵਾਂ ਕਿ ਮੈਂ youhanabad ਦਾ ਰਿਹਾਇਸ਼ੀ ਹਾਂ, ਨਿਊ youhanabad, ਜਿੱਥੇ ਡੀ ਐਚ ਨੇ ਜਿਹਨੂੰ ਨਵਾਂ ਨਾਂ ਦਿੱਤਾ ਹੈ new Youhanabad phase nine D H. ਸਾਡੀ ਪੰਜ ਏਕੜ ਕਬਰਸਤਾਨ, ਜਿੰਦੇ ਤੇ ਚਾਰ ਏਕੜ ਤੇ ਡੀ ਐਚ ਦਾ ਕਬਜ਼ਾ ਔਰ ਇੱਕ ਏਕੜ ਤੋਂ ਘੱਟ ਸਾਡਾ ਕਬਜ਼ਾ ਹੈ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਸਾਡਾ ਕਬਰਸਤਾਨ ਆਪਣੇ ਕਬਜ਼ੇ 'ਚ ਲਿਆ। ਨੰਬਰ ਦੋ, ਕੁਝ ਲੋਕ ਐਸੇ ਨੇ, ਉਹ ਅਸੀਂ ਘਰ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਤੇ ਸਾਡੇ ਘਰਾਂ ਦੀ ਰਜਿਸਟਰੀ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਕਬਜ਼ਾ ਲੈਟਰ ਬਣਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਵਸਨੀਕ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਲਟੇਰੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਚੋਰ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਣਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਘਰਾਂ ਤੇ ਆਣ ਕੇ ਕਬਜ਼ੇ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਇਹ ਗੱਲ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸਾਡੇ ਹੱਕ 'ਚ ਨਾ ਮਨਜ਼ੂਰ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਰਿਹਾਇਸ਼ੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਹਿਣ ਦਾ ਹੱਕ ਹਾਸਲ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਅੱਜ ਵੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਹੱਕ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਗੱਲ ਨੂੰ ਲੜਨੇ ਆ ਜਾਂ ਫਰਿਆਦ ਕਰਨੇ ਆ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਹੱਕ ਵਾਸਤੇ ਆਨੇ ਆ ਕਿ ਪਿਓ ਦਾਦਿਓਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਸਾਡਾ ਤੇ ਅਸਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਾ ਹੈ, ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਮਿਲੇ ਨਾ ਹੱਕ ਸਾਨੂੰ, ਅਸਾਂ ਧਰਨਾ ਮਾਰ ਕੇ ਬਹਿਣਾ।
नहायत ही मोहतरम जनाब डॉक्टर परवेज़ साहब, चेयरमैन पाकिस्तान मसीहा पार्टी, जनाब सैमसन सलामत साहब, आदिल गौरी साहब और बाकी तमाम दोस्त, मैं आपका बहुत मशकूर हूँ कि आपने इस अहम मौजू पे आज का प्रोग्राम रखा। माहौल काफ़ी गर्मी है ते हबस है ते ਬਹੁਤੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਅੱਗੇ ਕਾफ़ੀ ਮੁਕਰਰੀਨ ਨੇ। ਮੈਂ ਤੇ ਤਹਿਰੀਕ ਚੋਂ ਇਹੀ ਸਿੱਖਿਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਚੇਅਰਮੈਨ ਗੱਲ ਕਰੇ ਤੇ ਬਾਕੀ ਕਾਰਕੁਨ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਵਕਤ ਦੀ, ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਰੈਲੀ ਕੀਤੀ ਗਿਆਰਾਂ ਅਗਸਤ 'ਚ, ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਐਜ਼ ਅ ਚੇਅਰਮੈਨ ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਹੈਡ ਸਪੀਚ ਕੀਤੀ, ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਸਾਥੀ ਨੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਤੇ ਇਹ ਸਿੱਖਣ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਸਾਰੇ ਮੁਅੱਜ਼ਜ਼ੀਨ ਨੇ ਬੜਾ ਕੀਮਤੀ ਵਕਤ ਆਇਆ ਤੇ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਸਾਰੇ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦੇ ਹੈੱਡ ਨੇ। ਔਰ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਉਹੀ ਦੱਸੀ, ਐਸ ਪੀ ਸਿੰਘਾ ਨੇ ਆਹ ਨਾਰਾ ਲਾਇਆ ਤੇ ਐਸ ਪੀ ਸਿੰਘਾ ਨੇ ਵੋਟ ਪਾਇਆ। ਬੜੀ ਦੇਰ ਹੋ ਗਈ ਪਚੱਤਰ ਸਾਲ ਛਿੱਤਰ ਖਾਂਦੇ ਇਸ ਮੁਲਕ 'ਚ, ਤੇ ਪਚੱਤਰ ਸਾਲ ਆਪਣਾ ਪਚੱਤਰ ਸਾਲ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਜੁਬਲੀ ਮਨਾਈ, ਪਚੱਤਰ ਸਾਲ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਐਸੇ ਗੁੰਮ ਹੋਏ ਹਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਆਪਣਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦਾ ਰਾਹ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣ ਡਿਆ, ਕੋਈ ਪੱਗ ਡੰਡੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੀ ਵੀ ਅਸੀਂ ਜਾਣਾ ਕਿੱਧਰ ਨੂੰ ਹੈ। ਚਾਰ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਅਸੀਂ ਜੁਦਾਗਾਨਾ ਵੇਖੇ ਤੇ ਇਹ ਚਾਰ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਮਖਲੂਤ ਵੇਖੇ, ਤੇ ਤਜਰਬਾਤ ਸਾਡੀ ਕੌਮ ਤੇ ਹੁੰਦੇ ਰਹੇ ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ। ਗੱਲ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜੀ ਮਾਲੂਮਾਤ ਦੀ ਕਰਨੇ ਆ ਕਿ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਸਿਸਟਮ ਕੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਇਹਦੇ ਤੇ ਕੰਸੈਂਸਸ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਇੱਕ ਮੈਂ ਆਖਰ 'ਚ ਇਤਰਾਜ਼ ਉਠਾਵਾਂਗਾ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਕਰਾਰਦਾਦ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਅਸੀਂ ਡਿਮਾਂਡ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਹਰ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ 'ਚੋਂ ਇੱਕ ਐਮ ਪੀ ਏ ਤੇ ਦੋ ਜ਼ਿਲ੍ਹਿਆਂ 'ਚੋਂ ਇੱਕ ਐਮ ਐਨ ਏ, ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਨਾਜਾਇਜ਼ ਹੈ। ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ, ਨਹੀਂ ਡਾਕਟਰ ਸੌਰੀ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੈਲਕੂਲੇਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ 'ਚ ਇੱਕ ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਇਸ ਸ਼ਾਮਲ ਆ, ਮੇਰੇ ਬਾਕੀ ਦੋਸਤ ਮੁਤਫਿਕ ਹੋਣਗੇ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਲੇਕਿਨ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਏ ਕਿ ਆਇਨ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ਿਕ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸਾਂ ਬਦਲਣਾ ਹੈ, ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੀ ਡਿਮਾਂਡ। ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਕਿ ਅਸੀਂ ਗੱਲਾਂ ਹੀ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਵੀ ਤਬਦੀਲੀ ਕਿਵੇਂ ਹੋਣੀ ਹੈ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪਤਾ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਕੌਮੀ ਅਸੈਂਬਲੀ ਦੇ ਮੈਂਬਰਾਨ ਕਿੰਨੇ ਨੇ। ਇਸ ਵਕਤ ਕੌਮੀ ਅਸੈਂਬਲੀ ਦੇ ਤਿੰਨ ਸੌ ਅਠੱਤੀ ਐਮ ਐਨ ਏ ਨੇ। ਅੱਧੇ ਵੀ ਲਾਈਏ ਪੰਜਾਹ ਪਰਸੈਂਟ ਆਇਨ ਦੀ ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ ਲਈ ਤੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਤਕਰੀਬਨ ਇੱਕ ਸੌ ਸੱਠ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਕਨਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਨੂੰ ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ ਕਰਨ ਲਈ ਦੋ ਸੌ ਚੌਵੀ ਐਮ ਐਨ ਏ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਰੈਜ਼ੋਲੂਸ਼ਨ ਨੂੰ ਪਾਸ ਕਰਨਗੇ। ਤੇ ਫਿਰ ਆਰਟੀਕਲ ਇਕਵੰਜਾ ਕਲਾਸ ਛੇ ਉਹਦੇ ਸੈਕਸ਼ਨ ਐਫ ਜਾਂ ਸੀ ਉਹਦੇ 'ਚ ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ ਹੋਏਗੀ ਤੇ ਫਿਰ ਸਾਡਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦਾ ਸਿਸਟਮ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਚੇਂਜ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਸੈਕੰਡਲੀ, ਅਸੀਂ ਜੁਦਾਗਾਨਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨੇ ਹਾਂ। ਜੁਦਾਗਾਨਾ ਕੀ ਸੀ? ਇੱਕ ਇਸਤਹਿਸਾਲੀ ਨਿਜ਼ਾਮ ਸੀ ਜਿਹਨੂੰ ਕੌਮ ਰੱਦ ਕਰ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਮਜ਼ਹਬ ਦੀ ਬੁਨਿਆਦ ਤੇ ਸੀਟਾਂ ਦੀ ਤਕਸੀਮ। ਉੱਨੀ ਸੌ ਪਚਾਸੀ ਚ ਜ਼ਿਆਉਲ ਹਕ ਨੇ ਜਿਹੜਾ R C O C revival of constitution order ਉੱਨੀ ਸੌ ਪਚਾਸੀ ਔਰ Chief Martial Law Administrator Order ਉੱਨੀ ਸੌ ਪਚਾਸੀ, ਉਹਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਜਿਹੜਾ ਅੱਠਵੀਂ ਤਰਮੀਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਗਈ ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਦਸ ਸੀਟਾਂ ਅਲਾਟ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਬਗੈਰ ਕਿਸੇ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ, ਬਗੈਰ ਐਨਾਲਿਸਿਸ ਕੀਤਿਆਂ। ਸਾਡੇ ਰੇਸ਼ੋ ਕਿੰਨੀ ਹੈ, ਉਹ ਅੱਠ ਸੀਟਾਂ ਸਾਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗਈਆਂ, ਚਾਰ ਕ੍ਰਿਸਚੀਅਨਸ ਦੀਆਂ, ਚਾਰ ਹਿੰਦੂਆਂ ਦੀਆਂ, ਇੱਕ ਕਾਦੀਆਨੀਆਂ ਦੀ ਔਰ ਇੱਕ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਕਲੀਤਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ। ਹੁਣ ਜ਼ਰਾ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਅਗਰ ਜੁਦਾਗਾਨਾ ਅਸੀਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਮੰਗਨੇ ਆ, ਤਿੰਨ ਸੌ ਅਠੱਤੀ ਕੁੱਲ ਐਮਐਨਏ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਚਾਰ ਅਸੀਂ ਮਸੀਹ ਐਮਐਨਏ ਕੀ ਕਰਾਂਗੇ? ਕਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਤਬਦੀਲੀ ਲੈ ਕੇ ਆ ਜਾਓਗੇ ਤੇ ਕਿਹੜੀ ਕਰਾਰਦਾਦ ਮਨਜ਼ੂਰ ਲੈ? ਇਹ ਤੇ ਪੋਸੀਬਲ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਔਰ ਕੌਮ ਇਸ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਰੱਦ ਕਰ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਕਿ ਜੁਦਾ ਕਰਨਾ, ਜੁਦਾ ਕਰਨਾ, ਜੁਦਾ ਕਰਨਾ ਨੂੰ ਕੌਮ, ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਗਲਤ ਹੈ। ਔਰ ਇਹਦੇ ਲਈ ਉਸ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਇਸਤਹਿਸਾਲ ਸੀ ਕਿ ਇੱਕ ਐਮਐਨਏ ਲਈ ਪੂਰਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਹਲਕਾ, ਇੱਕ ਐਮਐਨਏ ਲਈ ਪੂਰਾ ਪੰਜਾਬ ਹਲਕਾ, ਬਿਲਕੁਲ ਇਲੌਜੀਕਲ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਚੂੰਕਿ ਮੇਰਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ, ਗਿਆਰਾਂ ਐਮਐਨਏ ਦੀ ਸੀਟਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਅਕਲੀਤੀ ਐਮਐਨਏ ਪੂਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜ ਰਿਹਾ। ਇਸ ਲਈ ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਗਲਤ ਹੈ ਔਰ ਇਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਇਸ ਦੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਮੌਜੂਦਾ ਮਖਲੂਤ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦਾ ਦੌਰ ਹੈ, ਪਹਿਲੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੋ ਹਜ਼ਾਰ ਤਿੰਨ 'ਚ ਹੋਏ, ਫਿਰ ਅੱਠ 'ਚ ਹੋਏ, ਫਿਰ ਦੋ ਹਜ਼ਾਰ ਤੇਰਾਂ 'ਚ ਹੋਏ ਤੇ ਦੋ ਹਜ਼ਾਰ ਅਠਾਰਾਂ 'ਚ ਹੋਏ ਤੇ ਪੰਜਵੇਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੋ ਹਜ਼ਾਰ ਤੇਈ 'ਚ ਹੋਣਗੇ। ਇਹਦੇ 'ਚ ਇੱਕ ਹੀ ਸ਼ਖਸ ਹੈ, ਕਾਇਦੇ ਤਹਿਰੀਕ ਸ਼ਹਬਾਜ਼ ਭੱਟੀ, ਸਾਡੇ ਲੀਡਰ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਰਟੀਕਲ ਉਨਾਹਠ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਫ ਕਲਾਜ਼ ਐਫ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਚਾਰ ਸੀਟਾਂ ਸੈਨੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਨਜ਼ੂਰ ਕਰਾਈਆਂ। ਹੋਰ ਇਹ ਪੰਜਾਂ ਸਾਲਾਂ 'ਚ ਤੇ ਪਿਛਲੇ ਚਾਰ ਸਾਲਾਂ 'ਚ ਕਿਸੇ ਮਾਈ ਦੇ ਲਾਲ ਨੂੰ ਇੰਨੀ ਜੁਰਤ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਕਿ ਕਾਨ ਕਾਨੂੰਨ 'ਚ ਕਾਂਟ ਛਾਂਟ ਵੀ ਕਰਵਾ ਸਕੇ, ਕੌਮਾ ਵੀ ਘੱਟ ਕਰਵਾ ਸਕਦੇ, ਕੋਈ ਰੈਜ਼ੋਲੂਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਪਾਸ ਕਰਵਾ ਸਕੇ। ਇਸ ਲਈ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਲੀਅਰ ਹੋਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦਾ ਸਿਸਟਮ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕੀ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਗਲਤੀ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਕੀਤੀ ਮੁਸ਼ਰਫ ਦੇ ਦੌਰ 'ਚ। ਸੱਤਰਵੀਂ ਤਰਮੀਮ 'ਚ ਸਾਨੂੰ ਮਖਲੂਤ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਮਿਲਿਆ, ਜਿਹੜਾ L F O C, legal framework order, ਉਹਦੇ ਤਹਿਤ ਮੁਸ਼ਰਫ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤਰਮੀਮਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਸਨ, ਉਹਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਸਾਨੂੰ ਮਖਲੂਤ ਹੈ ਮੌਜੂਦਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਮਿਲਿਆ। ਲੇਕਿਨ ਸਾਡੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਮੁਤਾਲਬਾ ਕੀਤਾ, ਕੋਈ ਸਿਸਟਮ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਆਹ ਸਿਸਟਮ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਜਦੋਂ ਮੁਸ਼ਰਫ ਆਇਆ ਤੇ ਉਹਨੇ ਮਖਲੂਤ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਬਹਾਲ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਤੇ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਲੀਡਰ ਸਿਰ ਫੜ ਕੇ ਬਹਿ ਗਏ ਕਿ ਉਹਦੇ 'ਚ ਮਿਨੋਰਟੀ ਦੀਆਂ ਸੀਟਾਂ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਨ ਔਰ ਹੋਣੀਆਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਆ ਜਿਹੜੇ ਦੋਸਤ ਆਂਦੇ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਇਖਤਿਆਰ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਨੁਮਾਇੰਦੇ ਨੂੰ ਚੁਣ ਕੇ ਦੇ ਸਕੀਏ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਖਤਿਆਰ ਹੈ। ਹਲਕੇ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਮੁਸਲਮ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਵੋਟ ਕਾਸਟ ਕਰਨੇ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੰਨਿਆ ਕਿ ਉਹ ਸਾਡੇ ਐਮਐਨਏ ਐਮਪੀਏ ਹੋਣਗੇ। ਅਸੀਂ ਵੋਟ ਦੀ ਤਾਕਤ ਨਾਲ ਆਰਟੀਕਲ ਦੋ ਸੌ ਛੱਬੀ ਜਿਹਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਸੀਕ੍ਰੇਟ ਬੈਲਟ ਦੀ, ਉਹ ਅਸੀਂ ਆਲਰੇਡੀ ਵੋਟ ਪਾਸ ਕਰਕੇ। ਇਹ ਡਿਸਕ੍ਰਿਸ਼ਨਲ ਸੀਟਾਂ ਨੇ, ਜਿਵੇਂ ਖਵਾਤੀਨ ਨੂੰ ਮਿਲੀਆਂ ਤੇਤੀ ਪਰਸੈਂਟ, ਕੌਮੀ ਅਸੈਂਬਲੀ 'ਚ ਸੱਠ ਸੀਟਾਂ ਖਵਾਤੀਨ ਦੀਆਂ ਨੇ ਔਰ ਅਕਲੀਤਾਂ ਦੀਆਂ ਦਸ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਸੀਟਾਂ 'ਚ ਇਜ਼ਾਫਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਔਰ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਖਲੂਤ ਸੀਟਾਂ ਨੇ, ਇਹਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਸਿਸਟਮ ਡੀਲ ਕਰਦਾ ਕਿਵੇਂ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲਦੀਆਂ ਨੇ, Proportional representation on the party list, ਇੱਕ ਬਕਾਇਦਾ ਡੈਮੋਕ੍ਰੈਟਿਕ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਕਿ ਪਾਰਟੀਆਂ ਆਪਣੀ ਲਿਸਟ ਦਿੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਦੇ ਤੇ ਚੈੱਕ ਐਂਡ ਬੈਲੈਂਸ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਇਹ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈੱਡ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਖਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹਨੂੰ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਬਣਾਉਣ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂ, ਚਾਰ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੋਏ ਨੇ, ਵੀਹ ਸਾਲ ਤੋਂ, ਵੀਹ ਵੀਹ ਸਾਲ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਐਮਐਨਏ ਪੀਪਲਸ ਪਾਰਟੀ 'ਚ ਇੱਕ ਦੋ ਐਮਐਨਏ ਜਿਹੜੇ ਵੀਹ ਸਾਲ ਤੋਂ ਇਕਤਦਾਰ 'ਚ ਨੇ, ਪੀਐਮਐਲਐਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਵੀਹ ਸਾਲ ਤੋਂ ਇਕਤਦਾਰ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਨਾਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। ਲੇਕਿਨ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਇਖਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਵੀ ਕੱਢ ਸਕੀਏ, ਕੋਈ ਰੈਜ਼ੋਲੂਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਪਾਸ ਕੀਤੀ, ਕੋਈ ਆਇਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਆ ਸਕੇ। ਇਸ ਲਈ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਬਦਲਣਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਔਰ ਇੱਕ ਜ਼ਰੂਰੀ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਲਾਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜ਼ਰੂਰੀ ਅਹਿਮ ਗੱਲ ਇਹ, ਪਿਛਲੇ ਜਦੋਂ ਵੋਟ ਆਫ ਨੋ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਤੇ ਵੋਟ ਕਾਸਟ ਹੋਈ ਤੇ ਇੱਕ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਆਇਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਐਮਐਨਏ ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਇਨਸਟਰਕਸ਼ਨ ਤੋਂ ਇਨਹਰਾਫ ਕਰੇਗਾ ਵੋਟ ਦੇਣ ਦੀ ਜਾਂ ਕੋਈ ਕਾਨੂੰਨ ਪਾਸ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦੀ ਸ਼ਿਕ ਤੇ ਵੋਟ ਪਾਉਣ ਲਈ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਪਾਰਟੀ ਪਾਲਿਸੀ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਜਾਏਗਾ ਉਹ ਡੀ ਸੀਟ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਇੱਕ ਮੰਜ਼ਰ ਰੱਖਣਾ, ਕੱਲ ਨੂੰ ਤਹਿਰੀਕ ਲੱਬੈਕ ਇੱਕ ਕੌਮੀ ਅਸੈਂਬਲੀ 'ਚ ਬਿੱਲ ਪੇਸ਼ ਕਰਦੀ ਏ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਹਾਬਾ ਇਕਰਾਮ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਨ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਗੁਸਤਾਖੀ ਕਰੇ ਉਹਦੀ ਸਜ਼ਾ ਮੌਤ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਔਰ ਪੀਟੀਆਈ, ਮੈਂ ਵੈਸੇ ਨਾ ਮੰਨਾਂ, ਕੋਈ ਵੀ ਜਮਾਤ, ਚਲੋ ਅਸੀਂ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੇ, ਕੋਈ ਵੀ ਜਮਾਤ ਉਹ ਆਰਡਰ ਕਰ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਸ ਬਿੱਲ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਔਰ ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਉਸ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮਿਨੋਰਟੀ ਦੇ ਲੋਕ ਨੇ, ਅਗਰ ਉਹ ਆਪਣੇ ਖਿਲਾਫ ਬਣਨ ਵਾਲੇ ਵੋਟ ਬਿੱਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੋਟ ਨਾ ਪਾਉਣਗੇ ਤੇ ਡੀ ਸੀਟ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਇਸ ਲਈ ਇਸ ਕਾਨੂੰਨ ਨੂੰ ਬਦਲਣਾ ਇੰਤਹਾਈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਔਰ minorities ਅਲਾਇੰਸ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜਦੋਜਹਿਦ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਿਸਟਮ ਬਦਲੇ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ ਇੱਕ ਸਿਸਟਮ ਦਈਏ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਆਹ ਸਿਸਟਮ ਚਾਹੀਦਾ। ਹਵਾ 'ਚ ਤਲਵਾਰ ਤਲਵਾਰਾਂ ਮਾਰਨਾ ਜਾਂ ਜਦੋਜਹਿਦ ਕਰਨ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਔਰ ਐਂਡ ਤੇ ਮੈਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਕਿ ਦੇਖੋ, ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਸੂਬੇ ਵਾਈਜ਼ ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਕਰਾਰਦਾਦ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਡਿਮਾਂਡ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਦੋ ਜ਼ਿਲ੍ਹਿਆਂ ਤੇ ਇੱਕ ਐਮਐਨਏ ਚਾਹੀਦਾ, ਇੱਕ ਜ਼ਿਲ੍ਹਿਆਂ ਤੇ ਇੱਕ ਐਮਐਨਏ। ਖੈਬਰ ਪਖਤੂਨਖਵਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਛਿਆਹਠ ਹਜ਼ਾਰ ਕੁੱਲ ਆਬਾਦੀ ਹੈ, ਛਿਆਹਠ ਹਜ਼ਾਰ ਕੁੱਲ ਆਬਾਦੀ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਤੇਤੀ ਹਜ਼ਾਰ ਵੋਟ ਹੋ ਗਏ, ਉਹਨੂੰ ਅੱਧਾ ਕਰ ਦਈਏ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਸ ਤੋਂ ਘੱਟ ਨੇ, ਤੇਤੀ ਹਜ਼ਾਰ ਵੋਟ। ਔਰ ਇਹਦੇ 'ਚ ਇਹਦੇ 'ਚ ਇਹਦੇ 'ਚ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਕਿੰਨੇ ਨੇ ਕੇਪੀਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਇਹਦੇ 'ਚ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਚੌਂਤੀ ਅਜ਼ਲਾ ਨੇ, ਔਰ ਅਸੀਂ ਜ਼ਿਲ੍ਹਿਆਂ 'ਚ ਤੇਤੀ ਹਜ਼ਾਰ ਨੂੰ ਵੋਟ ਕਹੀਏ ਤੇ ਕਿਸੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ 'ਚ ਦੋ ਹਜ਼ਾਰ ਵੋਟ ਤੇ ਕਿਸੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ 'ਚ ਤਿੰਨ ਹਜ਼ਾਰ ਵੋਟ, ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਦੋ ਤਿੰਨ ਹਜ਼ਾਰ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਐਮਐਨਏ ਦੀ ਸੀਟ ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ? ਹੁਣ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨਾ, ਟੋਟਲ ਸਾਡੀ ਇਹਦੇ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਏ ਤਾਦਾਦ ਏ ਮਸੀਹਾਂ ਦੀ ਵੀਹ ਲੱਖ ਤਰੇਹਠ ਹਜ਼ਾਰ, ਇੱਕ ਲੱਖ ਅਠਾਨਵੇਂ ਹਜ਼ਾਰ ਹਿੰਦੂ ਏ, ਤਕਰੀਬਨ ਅਸੀਂ ਪੱਚੀ ਲੱਖ ਦੀ ਆਬਾਦੀ ਜਿਹੜੀ ਏ, ਔਰ ਉਹਦਾ ਹਾਫ ਚੌਦਾਂ ਲੱਖ ਵੋਟ ਨੇ, ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਛੱਤੀ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਨੇ। ਹੁਣ ਚੌਦਾਂ ਲੱਖ ਨੂੰ ਜ਼ਰਾ ਛੱਤੀਆਂ ਜ਼ਿਲ੍ਹਿਆਂ ਤੇ ਵੰਡ ਕੇ ਵੇਖ ਲਓ, ਉਹੀ ਰੇਸ਼ੋ, ਕਿਸੇ ਦਸ ਹਜ਼ਾਰ ਕਿਸੇ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਵੋਟ ਪੂਰੇ ਪੂਰੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਕਿਸੇ ਦੇ ਵੀਹ ਹਜ਼ਾਰ। ਔਰ ਫਾਰਮੂਲਾ ਕੀ ਹੈ? ਸਾਢੇ ਚਾਰ ਤੋਂ ਪੰਜ ਲੱਖ ਜਿੱਥੇ ਵੋਟਾਂ ਦੀ ਤਾਦਾਦ ਹੈ ਉੱਥੇ ਕੌਮੀ ਅਸੈਂਬਲੀ ਦੇ ਇੱਕ ਮੈਂਬਰ ਹੈ, ਔਰ ਢਾਈ ਲੱਖ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਤਿੰਨ ਲੱਖ ਤੱਕ ਇੱਕ ਸੂਬਾਈ ਅਸੈਂਬਲੀ ਦਾ ਮੈਂਬਰ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਲੌਜੀਕਲੀ ਡਿਮਾਂਡ ਤੇ ਉਹ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਜਸਟੀਫਾਈ ਕਰੀਏ। ਅਗਰ ਚਲੋ ਪੰਜ ਲੱਖ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਸਾਨੂੰ ਤਿੰਨ ਲੱਖ ਤੇ ਇੱਕ ਐਮਐਨਏ ਦੇ ਦਿਓ, ਤੇ ਉਹ ਕਿੰਨਿਆਂ ਜ਼ਿਲ੍ਹਿਆਂ ਤੇ ਆਬਾਦੀ ਹੋਏਗੀ, ਇਹਦਾ ਫੈਸਲਾ ਕੌਣ ਕਰੇਗਾ? ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਤੈਅ ਕਰਨਾ। ਇਸ ਲਈ ਸਿੰਧ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਸਾਡੀ ਤੇਤੀ ਲੱਖ ਪੰਤਾਲੀ ਹਜ਼ਾਰ ਹਿੰਦੂ ਨੇ ਔਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੁੱਲ ਆਬਾਦੀ ਔਰ ਤਕਰੀਬਨ ਤਰਤਾਲੀ ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਮਸੀਹਾਂ ਦੀ ਔਰ ਤਰਤਾਲੀ ਲੱਖ ਮਸੀਹ ਤੋਂ ਬਾਕੀ ਵੀ ਸ਼ਾਮਲ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਬਾਦੀ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਔਰ ਅਜ਼ਲਾ ਤੇ ਤਕਸੀਮ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ ਤੇ ਇਹੋ ਹੀ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਪਲੀਜ਼ ਮੈਂ ਚਾਹਨਾ ਕਿ ਇਹਦੇ 'ਚ ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ ਕੀਤੀ ਜਾਏ ਔਰ ਇਹਨੂੰ 'ਚ ਇਹਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਬਦਲਿਆ ਜਾਏ, ਇਹਦੇ 'ਚ ਸਾ- ਸਾਰੀਆਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦਾ ਕੰਸੈਂਸਸ ਲਿਆ ਜਾਏ ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਾਰੀਆਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਇਹਦੇ ਤੇ ਰਾਏ ਦੇਣ ਤੇ ਇਹਦੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਹੋਮਵਰਕ ਕਰਕੇ ਤੇ ਫਿਰ ਡਿਮਾਂਡ ਕਰ ਸਕੀਏ। Thank you very much, ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ।
मसीह के मुक़द्दस और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। सबसे पहले तो मैं आज की इस पुरवकार तकरीब के इनकाद के लिए और जिस बहुत बड़े मकसद के लिए इस तकरीब का इनकाद किया गया है, मैं मोहतरम जनाब डॉक्टर परवेज़ साहिब चेयरमैन मसीहा पार्टी को मुबारकबाद पेश करता हूँ। अब अगर मैं बात करूँ जमहूरियत के हवाले से, तो वतन अज़ीज़ पाकिस्तान जिसमें हम आबाद हैं, ये एक जमहूरी मुल्क है। जब हम जमहूरियत की तरफ देखते हैं तो हुकूमती इत्तेहाद पी डी एम और अपोजिशन इत्तेहाद दोनों इस बात के दावेदार हैं कि वो जमहूरियत बचाने निकले हैं। उनके पार्टीज़ में अकलियती विंग भी मौजूद हैं जो जमहूरियत को बचाने के दावेदार हैं, लेकिन मुझे इस बात की समझ नहीं आती कि जमहूरियत के इन दावेदारों को इस बात की समझ क्यों नहीं आती कि इस वतन अजीज़ में बसने वाली अकलियतें जो तकरीबन एक करोड़ के करीब हैं, अपने वोट से अपने नुमाइंदे मुंतखब करने के जमहूरी हक से महरूम हैं। क्या ये जमहूरियत है? मैं ये समझता हूँ कि इंतखाबात का अमल, इलेक्शन का अमल कौमों की सियासी ज़िंदगी में ऑक्सीजन की हैसियत रखता है। जब आप किसी की ऑक्सीजन बंद कर देते हैं और उसे कहते हैं कि सरवाइव करो, तो वो कैसे सरवाइव करेगा? मैं अगर बहुत पीछे जाऊं, तहरीक पाकिस्तान के वक्त की बात करूं, जब हमारी अक्सरियत, जो आज अक्सरियत है, हमारी मुस्लिम कम्युनिटी जो उस वक्त खुद अकलियत में थे, तो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने इस बात को भांप लिया कि अगर हिंदुस्तान में मखलूत तरीका इंतखाबात राइज रहेगा तो इस तरीका इंतखाबात के तहत मुसलमान नशिस्तें हासिल नहीं कर सकेंगे, वो असम्बलियों तक नहीं पहुंच सकेंगे। लिहाजा वो ये हक का हासिल करने के लिए दीगर जमातों के पास भी हमायत हासिल करने के लिए चले गए और फिर वक्त ने साबित किया कि मखलूत इंतखाबात उस वक्त भी अकलियतों के हक़ में नहीं था और आज भी मखलूत इंतखाबात अकलियतों के हक़ में नहीं है। अभी मेरे भाई ने बात की कि जुदागाना इंतखाबात अगर आते हैं तो नशिस्तों की तकसीम कैसे होगी। यहाँ तो पाँच से सात लाख पर एक नशिस्त दी जाती है। तो मैं अपने भाई के नॉलेज में ये बात देना चाहता हूँ कि आप ये बात तो कर रहे हैं, लेकिन क्या आपने खैबर पख्तूनख्वा की बात करते हुए फाटा में नशिस्तों की तादाद देखी है, जहाँ पे एक लाख पर भी एक नशिस्त दी गई है? तो अकलियतों और अक्सरियत के लिए एक फार्मूला कारआमद नहीं हो सकता, ना ही उस पर अमल पैरा होकर नशिस्तों की तकसीम की जा सकती है। तो मैं आज की अपनी बात को मुख्तसर करते हुए, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है और आप लोग बड़ी देर से हमें बर्दाश्त कर रहे हैं, तो मैं ये कहना चाहूँगा कि हमें ये जोहद मुसलसल करनी है कि हमें अपने वोट से अपने नुमाइंदे मुंतखब करने का हक दिया जाए, क्योंकि जो लोग असम्बलियों में बैठे हैं सिलेक्टेड तरीके से, बल्कि अगर मैं ये बात कहूँ कि ये ये कहते हैं कि इमरान खान की हुकूमत एक सिलेक्टेड हुकूमत थी, तो अगर ये जमातें साढ़े तीन साल इस सिलेक्टेड हुकूमत को बर्दाश्त नहीं कर सकती, नहीं कर सकी, तो क्या वजह है कि हम पैंतीस सालों से इस सिलेक्शन सिस्टम को बर्दाश्त कर रहे हैं। इसके लिए हमें धरने भी देने होंगे, हमें सड़कों पर निकलना होगा, क्योंकि जो लोग असम्बलियों में अकलियती नशिस्तों पर बैठे हैं वो ना इस निज़ाम के हामी हैं, ना कभी इस निज़ाम के हामी होंगे। अपनी बात को अपनी बात को ख़त्म करता हूँ एक शेर से कि जो आप लोगों के लिए यकीनन एक पैगाम होगा कि आज हम मगर ख्वाब देखेंगे, आज हम मगर ख्वाब देखेंगे, लोग कल इनकलाब देखेंगे। गुजर के लहू के मौसम से, गुजर के लहू के मौसम से सूलियों पे गुलाब देखेंगे। Thank you very much.
के बाबरकत बुज़ुर्ग अज़ीम कादरनाम में आप सबों की सलामती। मैं डॉक्टर साहब का शुक्रगुजार हूँ, उनकी सारी खिदमत रात दिन मैं देखता हूँ। पाकिस्तान मसीहा पार्टी के लिए दिन रात वो मेहनत करते हैं और ये एक बहुत बड़ा ये गुलदस्ता जो तैयार किया है, ये भी उनकी एक मेहनत है कि तमाम पार्टियों को एक जगह पर इकट्ठे कर लेना। अदनान साहब बात कर रहे थे बड़ी लीडरशिप की, वो लीडरशिप तो ये चाहती नहीं कि ये कट हो, वो लीडरशिप ने तो अपने अपने नुमाइंदे भेजे हुए हैं। बड़े जो दो, दो बड़े चर्च हैं जिनको हम बड़े कहते हैं, जो चर्च काम कर रहे हैं उनको हम चर्च नहीं समझते, जो बड़े चर्च हैं वो उन्होंने तो अपने नुमाइंदे भेजे हुए हैं, वो ही अपने उन आकाओं की खिदमत करते हैं, अपने आकाओं की बात सुनते हैं। आपकी नुमाइंदगी वहाँ पर नहीं होती और ना ही कोई आपकी सुनता है। सो मैं As a ambassador of peace इन तमाम पार्टी के जो सरबराहान मौजूद हैं, हम आपके साथ हैं। हमारी तकरीबन कोई चालीस बिशप साहबान की काउंसिल है, वो तमाम काउंसिल आपके साथ शाना बशाना पूरे पाकिस्तान में जहाँ भी प्रोग्राम होगा हम आपके साथ खड़े होंगे। दूसरी बात ये, क्योंकि बैनुल मज़ाहब के हवाले से मुस्लिम और क्रिश्चियन हम सब बैठे हुए हैं, खुदा एक ही है, खुदा एक ही है और हम सब खुदा को मानने वाले हैं। और इब्राहिम भी एक है। इब्राहिम के दो बेटे थे, इस्माइल और आइज़क। हम मसीही जो हैं हम आइज़क की औलाद हैं, हमारे मुसलमान भाई जो हैं वो इस्माइल की औलाद हैं। तो वो दोनों क्या थे आपस में? भाई थे, कज़न थे। और मैं तमाम लोगों की अपनी तरफ तवज्जो मबज़ूल करवा के, और हमारा जो हम सब एक ख़ानदान की सूरत में हैं, जैसा कि वो दोनों कज़न हैं, भाई हैं, तो हम एक ख़ानदान बन गए। तो इस सारे ख़ानदान किसके अंडर है? सिर्फ अंडर गॉड, हम खुदा के सब जो है अंडर है। तो मैं as a ambassador of peace Pakistan में काम कर रहा हूँ। हमारे कोरिया में और अमेरिका में doctor Yong, father Bio, Universal Peace, U P F, A C L C, American Christian Leadership Conference, इस के ऊपर वो काम कर रहे हैं पीस के ऊपर, हम सब एक होकर, चाहे उसमें हिंदू है, सिख है, मसीह है, मुसलमान है, वो सबको साथ लेकर चलना चाहते हैं। जैसे डॉक्टर साहब तमाम पार्टियों को लेकर चलना चाहते हैं, तो वो इंटरनेशनल जो तंजीम है, डॉक्टर योंग और फादर बायो और उनके तमाम साथी, वो डॉक्टर साहब के इस मिशन पर हम उनके साथ हैं। इसके साथ ही एक छोटी सी गुजारिश करूंगा। अभी जैसे हमारे बरकत मसीह बुजुर्ग न्यू youhanabad से कब्रिस्तान का रोना रो रहे थे, ये रोना ही होता है कि वहाँ पर कब्जा ग्रुप बेचने की कोशिश कर रहे हैं और डी एच ए ने कब्जा किया हुआ है। हम भी ऐसे लोग आपके दरमियान मौजूद हैं कि हमारा इलाका ग्रीन टाउन में, बल्कि सियासी सियासी लीडर से मेरी गुजारिश है कि आप मजहबी लीडरशिप भी और सियासी भी मिलकर ग्रीन टाउन में, न्यू ग्रीन टाउन में चालीस साल से मर्दे दफन करने के लिए कब्रिस्तान ही नहीं है, तो उसके लिए भी आप हमारे साथ कदम बढ़ाएं। पूरा ग्रीन टाउन आपकी शाना बशाना जो है साथ कदम उठाएगा। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। बहुत शुक्रिया।
मैं सबसे पहले मसीहा पार्टी को आज के इस बहुत ही अहम जलसे की मुबारकबाद देना चाहता हूँ।
मैं सबसे पहले पूरे पाकिस्तान में, लेकिन ख़ास तौर पर सिंध, बलूचिस्तान, सराइकी वसेब और खैबर पख्तूनख्वा में जो हमारे बहन भाई, ख्वाह उनका ताल्लुक़ अकलियत से है, अक्सरियत से है, वो सब पाकिस्तानी हैं, सब इंसान हैं। इस वक्त पाकिस्तान की तारीख़ के बदतरीन सैलाब से गुज़र रहे हैं, उनकी ज़िंदगियां इस वक्त बहुत मुश्किल का शिकार हैं। मैं अपनी तरफ से, आप सब की तरफ से उनके साथ दिली हमदर्दी का इजहार करता हूँ, लेकिन ये हमदर्दी काफ़ी नहीं है, ये ज़ुबानी हमदर्दी काफ़ी नहीं है। रवादारी तहरीक ने एक रिलीफ कैंप शुरू किया है। बहुत सारी और तंजीमें और सियासी जमातें, हुकूमतें भी काम कर रही हैं। हम सबको अपना अपना हिस्सा डालना चाहिए इसके अंदर। मेरी आप सब से हाथ जोड़कर अपील है कि आप सोच नहीं सकते कि इस वक्त हमारे लाखों लोग, बहनें भाई जो हैं वो बच्चे सड़कों पर हैं, उनके पास टेंट भी नहीं है, बहुत सौ के पास खाना भी नहीं है। तो आज हम लाहौर में, जब लाहौर सेफ़ है, लाहौर में ऐसी सूरत हाल नहीं है, हमें इन बहनों और भाइयों का ख्याल रखना है। यहाँ रवादारी तहरीक का एक चंदा बॉक्स है, अगर आप रवादारी तहरीक को चंदा देना चाहते हैं ज़रूर दीजिए, लेकिन अगर किसी और के ज़रिए से आप उनकी मदद करना चाहते हैं कीजिए, लेकिन मदद ज़रूर कीजिए। प्रेस क्लब वालों ने लाइटें बंद करना शुरू कर दी, इसका मतलब ये कि हमारा टाइम जो है वो ख़त्म हो गया। मैं आ, सिर्फ ये आपको कहना चाहता हूँ कि पाकिस्तान में अक्सरियत भी खुश नहीं है और अकलियत भी खुश नहीं है। आपने देखा कि सैलाब इतना बड़ा आने वाला है, इस रियासत को, रियासत के इदारों को, हुकूमतों को पहले बताया गया था, महीनों पहले बताया गया था, लेकिन इदारे और हुकूमतें अपने लोगों को प्रोटेक्ट करने में, उनको सहूलतें देने में, उनको उनकी जिंदगियां बचाने में नाकाम हुई है। तो अकलियत क्या अक्सरियत, कोई भी यहां पर खुश नहीं है। लेकिन अगर अक्सरियत खुश नहीं है तो यहां अकलियत के जो मसाइल हैं वो अक्सरियत से दो गुना ज्यादा है। जो शायद अकलियत के मसाइल हैं वो अक्सरियत के नहीं हैं। इसलिए मैं आज रियासत पाकिस्तान के जिम्मेदारों को बहुत सीधा सीधा ये कहना चाहता हूं, वेरी कैटेगोरिकली my message, कि हम खुश नहीं हैं, हम खुश नहीं हैं। पचहत्तर साल गुजरने के बाद या तो आपने हमें दौले शाह के चूहे समझा हुआ है और दौले शाह के चूहे हम उनको कहते हैं जिनके पास सोचने समझने की सलाहियत नहीं होती, जो फैसला करने की सलाहियत नहीं रखते, जो हिकमत नहीं रखते, जिनके पास इख्तियार नहीं होता। लेकिन पाकिस्तान में बसने वाली अक़लियतों के लोग सियासी शऊर भी रखते हैं, सोचने समझने की सलाहियत भी रखते हैं, लेकिन इसके बावजूद सियासी जमातों के लोग रियासत चंद लोगों को उठा के पार्लियामेंट में बिठा के कहती है कि ये आपके नुमाइंदे हैं। ये सरासर ज्यादती है, ये नाइंसाफी है। हम इस नाइंसाफी को नहीं मानते। पिछले बाईस सालों से चाहे वो अड़तीस नुमाइंदे जो इस वक्त पार्लियामेंट के अंदर बैठे हैं और जो दो हज़ार दो से पार्लियामेंट में बैठते आ रहे हैं, मैं कैटेगोरिकली सियासी जमातों को ये कहना चाहता हूं कि वो आपके नुमाइंदे हैं, वो हमारे नुमाइंदे हरगिज़ नहीं हैं। हम उनको अपने नुमाइंदे नहीं मानते। क्यों? सिलेक्शन एंड इलेक्शन। इलेक्शन जमहूरियत होती है और सिलेक्शन किसी वर्दे फर्दे वाहिद का फैसला होता है। और ये जो नुमाइंदे अकलियतों के नाम पर असेंबलियों में बिठाए जाते हैं, ये किसी एक बंदे के फैसले की वजह से पार्लियामेंट में जाते हैं या किसी एक जमात के फैसले की वजह से पार्लियामेंट में जाते हैं, वो मेरी और आपकी मर्जी से पार्लियामेंट में नहीं जाते। इसलिए हम कभी भी नहीं कह सकते कि वो हमारे नुमाइंदे हैं।
और मैं अपने भाई आ, आ, मैं डॉक्टर साहब का भी शुक्रिया अदा करूंगा कि उन्होंने एक खूबसूरत सा गुलदस्ता जो है यहाँ पर इकट्ठा किया है। आ, मुझे सिर्फ आपका आ, पूरी तवज्जो सिर्फ सिर्फ दो मिनट चाहिए। आ, आप आप सब मुझे सुन रहे हैं? बाजी पीछे आप सब सुन रहे हैं? सिस्टर को sister आप सबकी तवज्जो मुझे चाहिए, क्योंकि हम हजूम की तरह बिहेव ना करें।
Aftab, Aftab,
हम यहाँ पर इकट्ठे हुए तो हम कुछ अपना वक्त कुछ इनके लिए, इस काविश के लिए जरूर दें।
Aftab, तो सिर्फ आफ्ताब youhanabad.
मैं शुक्रगुजार हूँ अपने भाई चेयरमैन साहब का, नैब के चेयरमैन अकबर भट्टी साहब का, रियाज अंजुम भाई का, शहजाद भाई का, जो चेयरमैन बेदारी तहरीक है डॉक्टर साहब इनका, और तमाम साथियों का, और भट्टी साहब, और कई नाम मैं नहीं जानता, पर आप सबको शुक्रगुजार हूँ कि आपने बलूचिस्तान को यहाँ नुमाइंदगी दी। और आ, मैं कुछ बातें करना चाहता हूँ जो मैं समझ रहा हूँ। प्लीज आप सबकी तवज्जो चाहिए। अगर मेरा अगर आप अपनी बातें करने आए तो फिर हम बैठ जाते हैं। हम आपके लिए आप सर दो मिनट तवज्जो से बात सुन लें। आप सब ये जो आप इतने बड़े इवेंट को जो ऑर्गेनाइज किया है आपने, तो मैं चाहता हूं उसमें कुछ खास बातें की जाए जो हम महसूस करते हैं। आ, मेरे सामने कुछ ऐसे प्रेसिडेंट हैं जिनके साथ जो नाइंसाफी हमारे साथ हो रही है वो उन कौमों के साथ भी होती, ठीक है। उन्होंने स्ट्रगल की, माजी कहा जाके गला काट दो प्लीज। जितनी भी मतलब कौमें हैं, अगर उन्होंने इसी तरह मुनज़्ज़म नहीं, जैसे अभी हम मुनज़्ज़म हैं, हम सुनने के लिए तैयार हैं, तो वो तरक्की नहीं कर सकती। This is first step. हम जिस डगर पर हैं, जो हम हासिल करना चाहते हैं, वो कितना मीनिंगफुल है, हम उसके लिए किस तरह का डेकोरम बना रहे हैं। आ, मेरे साथ डॉक्टर साहब बैठे हुए थे, तो मैंने कहा डॉक्टर साहब अगर हमें सिलेक्शन सिस्टम मतलब एज पर our requirement के ड्यूल सिस्टम हो या जुदागाना हो, अगर नहीं मिलता तो हमारे पास ऐसा कौन सा वे है? तो डॉक्टर साहब ने कहा मेरे पास शायद और कोई वे नहीं है, हमें तो इसे एक्सेप्ट करना होगा। तो एकदम से मुझे क्लिक हुआ कि हमें सबसे पहले, मैं डॉक्टर साहब से रिक्वेस्ट करूंगा कि निज़ाम पर बात करनी चाहिए। इस तरह के खूबसूरत गुलदस्ते को निज़ाम के तौर पर इस्तेमाल करना चाहिए कि आया कि हमें निज़ाम चाहिए कैसे। और इस तरह का डिस्कोर्स जो आपने इकट्ठा यहाँ पर किया है वो इतना मीनिंगफुल है। आप मानेंगे कि यहाँ पर रिलीजियस कम्युनिटी भी आपके साथ बैठी है, आपके पास पॉलिटिकल कम्युनिटी भी बैठी है, एन जी ओ सेक्टर के भी लोग हैं और बेसिक कम्युनिटी भी है। तो बहुत प्यारा गुलदस्ता है। मतलब मैं ये कहूँ कि पूरे यहाँ पर तमाम कम्युनिटी के स्टेक होल्डर्स बैठे हैं, तो क्यों ना हम ऐसी कोई ऐसा कुछ निज़ाम बना सकें कि देखिए कोई भी प्रोजेक्ट या हम हम बच्चे को स्कूल में दाखिल करते हैं तो हमारा पहला स्टेप ये होता है कि इसने मैट्रिक करनी है, तो उसके लिए हम कोई निज़ाम बनाते हैं। तो इतना बड़ा जो गोल हमने अचीव करना है कि सिलेक्शन नहीं इलेक्शन, तो उसके लिए क्या निज़ाम हम बिल्ड कर रहे हैं। तो मैं जो सारे बड़े बिग ब्रेन्स मेरे सामने बैठे हैं, मैं किसी को कोई एडवाइस नहीं देने की काबिलियत रखता, ये सब उस्ताद हैं, ठीक है। अकमल भाई अपने फील्ड में उस्ताद है, डॉक्टर साहब अपनी फील्ड में, सलामत भाई अपनी फील्ड में, सब उस्ताद हैं। तो हम निज़ाम क्या बनाएं, मतलब हम जो हम जैसे जो पॉलिटिकल स्टूडेंट हैं तो उनके लिए कैसा निज़ाम हो। दूसरी बात, हमें इस बात को समझना है कि हम खुदा के खरीदे हुए हैं, हम बहुत खास हैं, हम आम नहीं हैं।
यस, बेसिक चीज़ है,
हम हम गरीब जरूर हो सकते हैं, लाचार जरूर हो सकते हैं, पर हम खास हैं।
खास।
जब हम खास हैं तो हमें एटीट्यूड भी खास लोगों की तरह करना है।
यस,
हमारे साथ बलूचिस्तान में दो बहुत बड़ी कम्युनिटीज हैं जिन्होंने ये बावर करा दिया कि हमारे हक आपको यहाँ रखने पड़ेंगे। मतलब मैं पंजाबी में कहूंगा साडा हक इत्थे रख।
ये तेरा।
दो दो कम्युनिटीज हैं, एक हजारा कम्युनिटी, उन्होंने अपने जेनोसाइड की परवाह नहीं की, उन्होंने अपनी प्रोसिक्यूशन की परवाह नहीं की, पर वो एजुकेशन को, पॉलिटिकल स्ट्रगल को, अपनी सोशल स्ट्रगल को अपना अपने उन्होंने अपना स्टेक बना लिया था।
हाँ बिल्कुल।
और आज देखें कि बड़ी बड़ी कौमें मतलब उनकी मिसाल देती हैं, इंटरनेशनली उनके बारे में बात होती है। दूसरी कौम मेरे सामने पश्तून कौम है। नेक्स्ट जो है पाकिस्तान को जो लीड करेगी वो हमारी पश, हमारी पंजाबी एलीट क्लास नहीं होगी, वो पश्तून होंगे। आप देख लें लाहौर आपका टोटल कारोबार में चलाने वाले पश्तून, सियासत में इन्फ्लुएंशियल पश्तून। तो हमें उनसे सीखने की जरूरत है ना।
हमें उनसे सीखने की जरूरत है तो कैसे हमने कारोबार में आगे आना है, कैसे हमने एडवोकेसी लॉबिंग में आगे आना है, कैसे हमने कम्युनिटी मोबिलाइजेशन में आगे आना है। और यहाँ पर मैं एक एक सेक्टर को बड़ा हिट करना चाहूंगा, एन जी ओ माफिया। ये जो एन जी ओ माफिया का दिया हुआ निजाम हम पे मुसल्लत है, उसे हम किस तरह तोड़ सकते हैं, हम उसे किस तरह डिनाई कर सकते हैं, हम अपने उन बिशप साहिबान से किस तरह बात कर सकते हैं। मतलब यहाँ पर जितने भी मेन स्ट्रीम के चर्च है उनमें से एक की भी पार्टिसिपेशन नहीं है। ये मेरे लिए बड़ी दुख की बात है।
हम मसीहा पार्टी के साथ खड़े हैं। ये भी मसीहियों के हकूक़ के लिए काम करते हैं और हम भी मसीहियों के हकूक़ के काम के लिए काम करते हैं। हम मसीहा पार्टी के साथ खड़े हैं, तहरीक रवादारी तहरीक के साथ खड़े हैं। और ये मैं मसीही लीडर होने की वजह से, मसीही मसीहियों के लीडर होने की वजह से ये मैं हुकूमत पाकिस्तान से और वज़ीर आज़म पाकिस्तान से ये अपील करता हूँ कि मैं हमें ये ये जो सिलेक्शन है ये हमें नहीं मंजूर, हम इसको सिलेक्शन को रद्द करते हैं और हम इलेक्शन चाहते हैं कि इलेक्शन के ज़रिए जो हमारे मसीही नुमाइंदे हैं उनको चुना जाए। यूनियन काउंसिल से लेकर ज़िले लेवल तक, सूबाई कौमी असम्बली तक और सेनेट तक आबादी के लिहाज से हमारे जो मसीही नुमाइंदे हैं उनको चुना जाए। बाकी हम खुदा के आगे रिक्वेस्ट करते हैं हुकूमत से कि हमारे जो मसीहियों के जो हकूक़ हैं वो ईमानदारी से हमें दिए जाएं।